तो फाइनली ढूंढ लिया आपने? हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा सात इतिहास हमारा भारत दो Haryana Board की किताब है आपकी ये, उसके पाठ नंबर नौ के अभ्यास के प्रश्न उत्तर। पाठ का नाम है विजयनगर साम्राज्य। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। आपको एक काम की जानकारी है जो वीडियो के स्टार्टिंग में दे देता हूं। आपको ये जो बुक है हमारा भारत दो, इस पूरी बुक का सॉल्यूशन मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको हर एक पाठ के नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, ये सारी चीज़ों के आपको वीडियोस मिल जाएंगी, चैप्टर एक्सप्लेन वगैरह सब कुछ आपको मिलेगा। प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और साथ में ये सारी चीज़ें आपको लिखी हुई भी मिलेंगी, ताकि आपको अगर नोटबुक वगैरह में प्रिपेयर करना है तो कोई दिक्कत ना हो, प्रैक्टिस करनी है, पढ़ना है तो आपके लिए वो रिटर्न में आपको मिल जाएगा। तो दोनों लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, साथ में फर्स्ट कमेंट चेक कर लेना तो आपको मिल जाएगा। चलो अब शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, आओ जाने कितना सीखा हमने। भाई पाठ पढ़ लिया है, विजयनगर की कहानी पढ़ ली, बहुत ही प्यारी सी मज़ेदार सी कहानी थी। अब हमें कुछ प्रश्नों के जवाब देने हैं। सही उत्तर छांटे, हमको सही ऑप्शन चूज करना है, कौन सा है। पहला प्रश्न, विजयनगर राज्य की स्थापना किसने करी? हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम, कृष्णदेव राय, हरिहर द्वितीय, देवराय प्रथम। तो किसने करी थी? हरिहर प्रथम और बुक्का राय प्रथम, जिसको हम बेसिकली आम भाषा में जो है हरिहर और बुक्का, हरिहर व बुक्का लिखा हुआ मिलेगा ना बुक में, तो वही है। ये प्रथम क्यों लगा रहे? क्योंकि देखो हरिहर द्वितीय और बुक्का द्वितीय ऐसा कुछ करके नाम आए थे, बाद में शासक आए थे, सो इसीलिए यहाँ पे प्रथम लगाया गया, ठीक है। कंफ्यूज नहीं होना। अगर यहाँ पे ऑप्शन में आपको, अगर एग्जाम में ऑप्शन आता है और आपसे बोला जाए विजयनगर राज्य की स्थापना किसने करी और ऑप्शन में हो हरिहर और बुक्का, तो आपको वो बिल, वो भी बिल्कुल आपका सही रहने वाला है, ठीक है ना। वो प्रथम हटा देते हैं कई बार ये, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना उस चीज़ में। चलो अगला प्रश्न देखते हैं, विजयनगर राज्य कितने प्रांतों में बटा हुआ था? छः, सात, दस, पाँच, कितनों में बट रखा था वो? छह प्रांतों में। प्रांत होते हैं जैसे हमारे शहर होते हैं ना, हरियाणा के अंदर कितने सारे शहर हैं, तो हरियाणा मान लो एक विजयनगर है, एक बड़ा साम्राज्य है और इसके अंदर बहुत सारे जिले हैं, वैसे ही जो है इनके प्रांत बने हुए थे उस टाइम पे। तो कितने प्रांत बना रखे थे इन्होंने? छह प्रांत बना रखे थे विजयनगर साम्राज्य के। वेद मार्ग प्रतिष्ठा-, प्रतिष्ठापक की उपाधि किसने धारण करी? ये अजीब सा जो उपाधि थी ये किस शासक ने धारण की थी? जैसे कुछ राजा क्या करते थे, महाराजा धीराज ऐसी ऐसी उपाधियां लगाते थे, इसने एक अजीब सी उपाधि लगाई, वेद मार्ग प्रतिष्ठा, प्रतिष्ठ, प्रतिष्ठापक। तो ये जो उपाधि थी ये किसने लगाई थी? कृष्णदेव राय, बुक्का प्रथम, देवराय प्रथम, हरिहर द्वितीय। तो किसने लगाई थी? बुक्का प्रथम ने ये उपाधि इस्तेमाल करी थी, लगाई थी। हर विलास ये जो ग्रंथ है इसकी रचना किसने करी थी? कवि श्रीनाथ, कृष्ण देवराय, पेडून, हरिहर प्रथम। तो किसने करी थी? कवि श्रीनाथ ने इसकी रचना करी थी। अगला जो प्रश्न है वो है हमारे पास में कृष्णदेव राय ने अपनी माता नागम्बा की याद में किस शहर का निर्माण करवाया? देखो ज्यादातर जो शहरों के निर्माण या कुछ भी हुआ ना, तो जो नाम है ना शहर का, उससे मिलता जुलता सा ही नाम मिलता है। देखो नागम्बा में आपको क्या फील आ रहा है, नागम, नाग वगैरह का ऐसा कुछ मिलेगा, तो क्या नाम है? देखो नागलपुरा, कंपीली, मदुरा, बांकापुर, तो क्या है नाग। देखो नाग नाग मिल रहा है ना, नाग है इसमें भी, इसमें भी नाग है, तो ऐसे मिलते जुलते से नाम बनाते थे। जैसे विजयनगर बनाया था ना साम्राज्य पूरा, विजयनगर किसकी याद में बनवाया था? किसी की याद नहीं भाई, वो जीत विजय के नाम पे उसको बनवाया था, उन्होंने कुछ जीता था और उसके अचीवमेंट में उस शहर को बसाया गया था, तो इसीलिए उसका नाम क्या रख दिया, विजयनगर रख दिया। ऐसे ही होता था पहले के टाइम में। तो नागम्बा की याद में क्या बनाया, नागलपुरा बनाया था। चलो अगला जो प्रश्न है वो है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। खाली स्थान भरने हैं भाई हमको बैठ के आराम से। विजयनगर साम्राज्य को खालिस्तान नदी के दक्षिणी तट पर बसाया गया था, तो कौन सी नदी थी वो? तुंगभद्रा नदी थी। ये एग्जाम में भी पूछ सकते हैं आपसे कि किस नदी के किनारे पर बसाया हुआ था। वन मार्क्स जो क्वेश्चन होते हैं ना, सिर्फ फिल इन द ब्लैंक नहीं, फिल इन द ब्लैंक आते हो तो अच्छी बात है वहां पे, या फिर एग्जाम में सीधा एक नंबर का प्रश्न पूछेंगे कि विजयनगर साम्राज्य किस नदी के किनारे के दक्षिणी तट पर बसाया गया था या किस नदी के किनारे पर बसाया गया था, तो कौन सी नदी थी वो? तुंगभद्रा नदी। खालिस्तान ने संगम बंधुओं को पुनः हिंदू धर्म में प्रवेश करवाया। संगम बंधुओं को हिंदू धर्म में वापस कौन लेके आया था? विद्यातीर्थ। विजयनगर के अवशेष आज भी खालिस्तान में विद्यमान है। हम्पी ये एक शहर है आज के टाइम पे, जहाँ पे हमको विजयनगर साम्राज्य था बेसिकली वहाँ पे, तो वहीं से हमको काफ़ी सारी जो है विजयनगर की जानकारी प्राप्त हुई है। तलीकोट का युद्ध खालिस्तान के मध्य लड़ा गया, काफ़ी खतरनाक युद्ध था और ये युद्ध दो राजाओं के बीच लड़ा गया था। बड़े राजा थे, एक था राम राय और एक था बहमनी शासक। देखो राम राय जो है विजयनगर का शासक था, जो कि राजा मरने के बाद में ये राजा बना था, और बहमनी शासक थे कई सारे, छोटे छोटे बहुत सारे राजा थे, उसमें विभाजन हो चुका था, शायद चार पांच कुछ राज रियासतें बन चुकी थी बहमनी शासकों की। तो वो सारे इकट्ठा हो गए, ये सोच रहा था ये वाला बंदा कि भाई इनकी बजवा दो, आपस में बजवा दो, और उसके चक्कर में इन्होंने करा क्या, बहमनी शासकों ने सारे इकट्ठे हो गए और इसी को बजा दिया, बेचारे का पोपट कट गया था यहाँ पे। हरिहर द्वितीय ने खालिस्तान की उपाधि धारण की। किसकी उपाधि हरिहर द्वितीय ने धारण करी थी? महाराजा दी राज की उपाधि। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास में, अगर सही है तो टिक्का मार दो, गलत है तो ऑरेंज कलर में कांटा मार दो। ठीक है, विजयनगर की राजभाषा संस्कृत थी, बिल्कुल नहीं थी। ठीक है ना, उनकी भाषा तेलुगु और ये अजीब सी भाषाएं थी, बट संस्कृत नहीं थी वहां की भाषा। कृष्णदेव राय ने विट्ठल स्वामी, हजारा स्वामी और चिदम्बरम मंदिर का निर्माण करवाया था। बिल्कुल सही बात है। देखो ये जो विजयनगर की जो ज्यादातर निर्माण कार्य थे ना, ज्यादातर कृष्णदेव राय ने ही करवाए थे। ठीक है, तो कंफ्यूजन नहीं होना कि क्या किसने बनवाया था, मोस्टली जो है कृष्णदेव राय के टाइम में ही इसकी तरक्की हुई थी विजयनगर साम्राज्य की, और जो मंदिर बनाए गए, जो इमारतें बनाई गई, बहुत सारी चीजें वो कृष्णदेव राय के शासनकाल में ही बनी थी, ठीक है। अगर कुछ नहीं याद आ रहा तो ये नाम ठोक देना वहाँ पे, अगर इस पार्ट से है भाई, ऐसा नहीं कि कहीं और का बनवा दिया इसने, नहीं, विजयनगर साम्राज्य की बात हो रही है यहाँ पे सिर्फ। विजयनगर साम्राज्य में द्रविड़ शैली चरम सीमा पर थी। हाँ बिल्कुल सही है। ये जो है ना, ये एक शैली होती है, जैसे हमारा घर बनता है ना, तो घर बनाते टाइम पे हम देखते हैं भाई कमरा कहाँ रखना है, बालकनी कहाँ रखनी है, वैसे ही जो है ये द्रविड़ शैली थी, एक शैली थी एक प्रकार की, जिसमें जो है मंदिर वगैरह का निर्माण करवाया जाता था बेसिकली, कि वहाँ पे मूर्ति कहाँ स्थापित होगी, चोटी बनानी है नहीं बनानी, क्या सीन है, वो सारी चीज़ें इस शैली के अंतर्गत आती थी। और ऑलमोस्ट सारे मंदिरों में सेम इसी शैली का इस्तेमाल करवाया गया। ये तीन मंदिर है ना, विट्ठल स्वामी, हजारा स्वामी, चिदम्बरम, ये तीनों मंदिरों में इसी का निर्माण करवाया गया था, इसी शैली से इन मंदिरों का, मतलब ऑलमोस्ट सिमिलर मिलते हैं हमको इसी वजह से ये देखने को। देवराय द्वितीय ने तीन हजार धनुर्धरों को अपनी सेना में भर्ती किया था। बिल्कुल गलत बात है, दो हजार थे वो, एक हजार कहाँ से ले आए भाई, बहुत महंगे थे, तो तीन हजार नहीं थे वो, दो हजार धनुषधर थे, और इन्होंने बोला है तीन हजार, तो ये गलत है, ठीक है। कृष्णदेव राय के दरबार में तेलुगु कवियों में पेडुडन सर्वप्रमुख थे। बिल्कुल सही बात है, काफी प्रसिद्ध बंदा था ये पेडुडन, तो ये वहां पे सर्वप्रमुख थे। चलो अब आते हैं हमारे मिलान करो भाई, तुक्के भिड़ाओ बैठ के, चलो भिड़ाते हैं तुक्का। देखो पहला है गंगा देवी। गंगा देवी ने लिखा था मधुरा विजय में ग्रंथ है वो लिखा था, ठीक है। कृष्ण यहाँ पे बस मिलाना होता है कि उसने किसी ने कुछ करा होगा, बस उससे मिला दो। चलो देखो यहाँ पे हम आसान आसान मिलाएंगे पहले, ठीक है। उसके बाद कौटिल्य, कौटिल्य का याद आ रहा है हमको अर्थशास्त्र, बहुत प्रसिद्ध किताब है ये तो सबको याद होनी चाहिए, मतलब आगे भी अगर कभी मन करे ना पढ़ने का तो पढ़ लेना, वैसे भी जनरल नॉलेज के लिए और जो ओवरऑल डेवलपमेंट है ना काफ़ी अच्छी है इससे, अर्थशास्त्र इकोनॉमी की समझ आ जाएगी आपको कहीं ना कहीं, मतलब वो वाली नहीं, फर्जीवाड़ा वाला नहीं भाई, रियलिटी वाली चीज़ें बता रखी है इसमें असली बुक में, ठीक है। सो यहाँ पे जो है ये चाहो तो पढ़ लेना, ये आपकी इकोनॉमिक्स नहीं है, ये अर्थशास्त्र अलग है इनका, ठीक है। सो अभी जो है ये हमारा मिल गया है। उसके अलावा जो है कृष्ण देवराय, ये जो कृष्ण देवराय थे ये तुलु वंश के शासक थे, ठीक है ना, तो ये हमको यहाँ पे मिल गया। चलो भैया देवराज देवराय द्वितीय, देवराय द्वितीय जो है अब्दुलजारक, ये जो है इनके टाइम में, इनके शासनकाल में, देवराय द्वितीय के शासनकाल में ये एक विदेशी तीर्थयात्री था जो भटकने आया था इस विजयनगर साम्राज्य में, जब राजा कौन था, देवराय द्वितीय। हम्पी, हम्पी जो है नाम जो हम्पी पड़ा था वो पंपा देवी के नाम पे, वहाँ की मातृ देवी थी वो, और उसी के जिसका नाम था पंपा देवी, तो उसी के नाम पे इसका नाम जो है, इस शहर का नाम हम्पी पड़ गया था, ठीक है। तो ऐसे हमारे मिलान हो चुके हैं, बाकी उत्तर में तो सीधे सीधे दिख ही रहे हैं आपको, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, लघु उत्तर वाले प्रश्न, यानी कि छुटके छुटके प्रश्न है भाई, मजेदार। पहला प्रश्न, कृष्णदेव राय द्वारा रचित प्रसिद्ध रचना आमुक्त माल्यद ये किस भाषा में लिखी गई थी? कौन सी भाषा में? तेलुगु भाषा में, ठीक है। देवराय प्रथम के शासनकाल में किस इटली यात्री ने विजयनगर की यात्रा करी? तो कौन था वो? निकोलो द कोंटी। ये जो है ना कई जगहों पे आपको इकट्ठा मिलेगा, ऐसे डंडा लगा दो बीच में, बस चिपका दो पूरा इकट्ठा, तो ऐसे भी मिल जाएगा आपको कई जगह पे लिखा हुआ, तो कंफ्यूज नहीं होना। वो ऐसे कई जगह पे ऐसे लिख देते हैं, कई जगह पे इकट्ठा चिपका के लिख देते हैं, निकोलो द कोंटी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस महान शासक को विजयनगर इतिहास में इमाडी देवराय से भी जाना जाता है? तो वो कौन था? देवराय द्वितीय। देखो इन्होंने खुद भी बता रखा है क्या हुआ था, दो बंदों ने इमाडी की उपाधि लगाई थी, एक तो था कुछ नगपुर नरसिंगा, कुछ नरसिंह, नरसिंह था आई थिंक, तो इमिड इमाडी नरसिंह बनाया था। तो वो नरसिंह जो शासक था उसने अपने नाम के आगे इमाडी लगा लिया। अब देवराय ने अपने नाम के आगे इमाडी लगा लिया और इमाडी देवराय बन गया। तो वो कौन सा था? देवराय ही होगा। तो कौन सा देवराय था? दूसरे वाला, द्वितीय। तुलु वंश की स्थापना किसने करी थी? वीर नरसिंहा ने। ये नरसिंहा वही है जिसकी मैं अभी डिस्कस कर रहा था, इमाडी नरसिंहा, इसने अपने नाम के आगे लगा दिया, ऐसे इमाडी नरसिंहा बन गया। फिर ये किस नदी को बहमनी और विजयनगर राज्य की सीमा माना जाता था? तो कौन सी नदी थी वो? कृष्णा नदी थी। और ये इतनी खतरनाक नदी थी कि इसके चक्कर में बहमनी और विजयनगर की बजी रहती थी रोज की रोज। भाई मैं पानी लूंगा, मेरे की रियासतों में पानी नहीं आ रहा, तुम लेके भाग गए सारा पानी, अब बचाते हैं बवाल, मेरे को मेरी नदी है ये, तुम क्या कर रहे हो, मेरा पानी है। बवाल ही बवाल थे इस नदी के चक्कर में। चलो आगे बढ़ते हैं। बवाल उनका काम था भाई, वो करे और मर गए, लेकिन हम आगे बढ़ते हुए चलते हैं। आइए विचार करें, सोचे जरा, काफी बड़े-बड़े प्रश्न आते हैं एग्जाम में इनमें से। पहला प्रश्न, कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के महानतम शासक थे, ठीक है भाई। क्या आप इस बात से सहमत हैं? तर्क सहित पुष्टि करनी है, साबित करना है कि जो कृष्णदेव राय है वो महान शासक था। शासक तो बहुत सारे थे लेकिन महान यही था, ये हमको बताना है। देखो कृष्णदेव राय विजयनगर के ने अपनी योग्यता से विजयनगर को उन्नति के शिखर पर पहुंचा दिया, मतलब टॉप लेवल पे बहुत सारी चीज़ों का इसने निर्माण करवाया था। इतिहासकार डॉक्टर आर सी मजूमदार ने उनके बारे में लिखा है, किसके बारे में समझ रहे हो ना, कृष्णदेव राय के बारे में लिखा है। वह विजयनगर राज्य का सबसे महान शासक था और उसकी गिनती भारतीय इतिहास के प्रसिद्ध शासकों में की जाती है। वह बहादुर सिपाही, सफल सेनापति, कुशल प्रशासक, कला और साहित्य का संरक्षक था। उसके शासनकाल में पुर्तगाली यात्री आया था बारबोसा, उसके अलावा आया था डोमिंगो पायस। उन्होंने यात्राएं करी थी और इन यात्रियों ने भी उनके शासन व्यवस्था की बहुत अधिक प्रशंसा की थी। अभी ये लाइनें जैसे इसने बताया ना ऐसे ऐसे ऐसा, तो इसकी लाइनें लिखता हूँ बहुत बड़ा हो जाता प्रश्न का उत्तर, तो वो याद होता नहीं आपको और डिफिकल्ट लगता, नंबर वही दो आने, दो नंबर में आना आएगा तो कभी। तो इसीलिए यहाँ पे डिसेंट सा मैंने उत्तर लिखा है, सिंपली बिल्कुल जो आपको याद भी रह जाए। देखो ये जो इसने लिखा है ना, ये आप याद कर सकते हो, इसीलिए मैंने ये वाला लिखा है ताकि आसानी से याद भी रहे कि बोला क्या था उसने, है ना। तो ये सबसे महान शासक था। तो इस बात से इन्होंने पूछा था ना, महान शासक है साबित करो भाई, साबित हो गया। देखो इस बंदे ने बोला, ये अब इनका रिश्तेदार तो था नहीं कोई कि बोलेगा ये बढ़िया है ये बढ़िया नहीं है, तो लेजिटली देखा जाए तो इसने बोला। उसके अलावा ये जो विदेशी यात्री थे उन्होंने भी बोला कि इसका शासनकाल बाकियों से बढ़िया है। उसके अलावा भी बहुत सारे सबूत थे ऐसे, तो कुछ किताबों में इसका वर्णन मिलता है, बाबर की किताब में, बाबरनामा में भी इसका वर्णन मिलता है हमको, जो बता रहे हैं कि एक प्रसिद्ध शासक था जिसकी जो प्रसिद्धि थी वो दूर दूर तक फैली हुई थी। चलो आगे बढ़ते हैं। प्रश्न का उत्तर I hope आपको समझ आ गया होगा अच्छे से। प्रश्न नंबर दो, अध्याय में वर्णित स्थापत्य स्मारकों को सूचीबद्ध करें और उनमें से प्रत्येक की संक्षेप में व्याख्या करें। मतलब बहुत सारी इमारतें स्मारक हमको देखने को मिले पाठ के अंदर, तो उनका हमको वर्णन करना है कौन कौन से क्या चीज़ें बना रखी थी, क्या सीन था, कैसी थी वो। तो यहाँ पे हमने तीन का डिस्कस करा है, सारों का डिस्कस करने बैठ गए तो भाई बहुत सारे हैं। मेन मेन का डिस्कस करा है हमने कमल महल। शाही क्षेत्र में एक सुंदर भवन कमल महल है। इसकी मेहराब पर एक बहुत सुंदर डिजाइन बनाए हुए हैं। इस भवन को कमल महल का नाम इसीलिए दिया गया है क्योंकि इन मेहराबों को दूर से देखने पर कमल जैसी आकृति बनती है। सिंपल बात है ना, चलो याद रहेगा। अगला जो प्रश्न है, अगला जो पॉइंट है, प्रश्न बोल रहा हूँ, मंदिर। अब मंदिर बहुत सारे थे, पढ़ के हम ऑलरेडी आए थे। विजयनगर में एक क्षेत्र मंदिरों वाला है जो बहुत प्रसिद्ध है। यहाँ अनेकों मंदिरों का निर्माण हुआ। विरूपाक्ष मंदिर, विट्ठल स्वामी मंदिर, हजारा स्वामी मंदिर, ये कला के उत्कृष्ट नमूने हैं। चिदम्बरम में ताड़पत्री और पार्वती मंदिर भी बहुत प्यारे हैं। कांचीपुरम के वृद्धराज और एकम्बरमनाथ एकम्बरनाथ मंदिर, कल्याण मंडप भी उल्लेखनीय है। इन मंदिरों के गोपुरम सबसे अधिक प्रभावशाली हमें देखने को मिलते हैं। तो ये जो है इतने सारे मंदिरों का हमने डिस्कस करा, कौन कौन से मंदिर थे। तो ऐसे इसीलिए मैंने इनको पॉइंट वाइज करा कि कमल महल अलग था, मंदिर बहुत सारे थे, तो मंदिरों को इकट्ठा कर लिया एक पॉइंट में। महानवमी डिब्बा भी हमें देखने को मिला। अब ये जो है ये डिब्बा लगभग डिब्बा नहीं था वैसे तो, ये लग, डिब्बा लगभग जो है ग्यारह हजार वर्ग फीट के आधार पर चालीस फीट की ऊंचाई तक बनी पत्थरों की मंचनुमा आकृति, जैसे स्टेज होती है ना वैसी चीज है ये। इसके उपयोग को लेकर विद्वानों में आज भी मतभेद है, फिर भी अधिकतर विद्वानों का मानना है कि विशेष अवसर पर धार्मिक अनुष्ठानों के समय यहाँ सम्राट और जनता इकट्ठी होती होगी और सम्राट बिना माइक के जोर जोर से जनता को सुनाता होगा, भाई जो भी भाषण सुनाना है उसको, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे, और काफी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट मार्क करो और याद कर लेना, ठीक है। तो विजयनगर की प्रशासनिक व्यवस्था की प्रमुख विशेषताएं क्या थी? बहुत सारे पॉइंट मैंने दिए हैं, पांच पॉइंट आपको मिनिमम इनमें से याद करने हैं, जो आपको आसान लगे वो कर लेना। मैंने थोड़े से ज़्यादा दिया आपको, देखो दो चार और छः, छः पॉइंट दिए हैं, पाँच कर लेना कोई से भी। मैंने ऑप्शन इसीलिए दिया ताकि भाई कोई सा तो याद रहे इतने पढ़ के। चलो देखते हैं साम्राज्य की समस्त कार्यकारी। अब यहाँ पे क्या बताना है हमको, थोड़ा क्वेश्चन वापस समझते हैं हम। हमें बताना है प्रशासनिक व्यवस्था। प्रशासनिक का मतलब होता है प्रशासन, जो राजा का शासन चल रहा है ना, वो उसकी व्यवस्था कैसे है, कौन क्या कैसे करेगा, वो चीज़ बतानी है, ठीक है। साम्राज्य की समस्त कार्यवाही, न्यायकारी, विधायी शक्तियां शासक में निहित होती थी। सभी शासक जनहित के कार्य करना अपना कर्तव्य समझते थे। राजा के बड़े बेटे को उत्तराधिकारी नियुक्त किया जाता था। पुत्र ना हो, अगर बेटा ही ना हुआ फिर क्या करे, तो पुत्र ना होने की दशा में राज परिवार के किसी भी योग्य व्यक्ति को शासक अपना युवराज चुन लेता था। राजा की सहायता के लिए एक मंत्री परिषद होती थी, जिसमें प्रधानमंत्री, अन्य मंत्री, विभागों के प्रधान आदि राज्य के बड़े प्रमुख और योग्य व्यक्ति नियुक्त होते थे। वे प्रमुख विषयों पर राजा को परामर्श भी देते थे। अब राजा की इच्छा भाई माने ना माने वो उनकी सरदर्दी राजा की, लेकिन सलाह देने का काम के लिए मंत्री मंत्री भी रखते थे ये लोग। राज्य की आय का मुख्य साधन था भू राजस्व। जमीन से, भू होती है जमीन, जहाँ पे भू शब्द मिले ना आपको समझ जाओ जमीन की बात हो रही है। तो जमीन से जो कर लिया जाता था राजस्व, तो जो उपज का तिहाई या छठा भाग होता था, छठा भाग का इन द सेंस मतलब आपके पास में जो है एक की छः के जी अनाज है कुछ भी, तो उसका छठा भाग यानी कि एक किलोग्राम आपको राजा को देना पड़ेगा। छः किलो उगाया, एक किलो राजा के नाम का निकाल दो भाई। कई जगहों पे तीन तिहाई मतलब तिहाई वाला हिस्सा भी, तीसरा हिस्सा भी लिया जाता था। मतलब आज के टाइम पे देखे तो यार बहुत ज़्यादा सा लगता है हमको, लेकिन उस टाइम पे ठीक था जो भी उनके हाल चाल चलते होंगे। किसानों से चावल की उपज का एक तिहाई भाग, रागी, चना आदि का एक चौथाई भाग, बाजरे और अन्य शुष्क फसलों से उपज का छठा भाग कर के रूप में लिया जाता था। विजयनगर के राजा निष्पक्ष न्याय में विश्वास रखते थे। साम्राज्य के विभिन्न भागों में नियमित न्यायालय थे। ग्रामों में जाति पंचायतें और श्रेष्ठ संगठन भी न्याय का कार्य करते थे। इन सब के ऊपर राजा का न्यायालय था, जिसे सभा कहा जाता था। अगर कहीं भी मसला हल नहीं हो रहा तो भाई राजा की सभा में चले जाओ, वहां फैसला होगा फिर तुम्हारा। उसके उसने जो फैसला दे दिया वो तो मानना पड़ेगा, उसके आगे तुम नहीं जा सकते, फिर तो मौत ही है। विजयनगर साम्राज्य की सेना सुसंगठित और स्थायी थी। सेना का प्रमुख राजा होता था। पैदल, घुड़सवार, हाथी, तोपखाना सेना के प्रमुख अंग थे। विदेशों से उत्तम नस्ल के घोड़े आयात करवाए जाते थे ताकि लड़ाई हो तो भाई ऐसा ना पता लगे कि घोड़ा ही टपक लिया पहले, सेना बाद में आ रही है, तो उस चीज़ से बचने के लिए तो इस तरीके से उनका जो मैनेजमेंट था वो सारा ऐसे बटा हुआ था पूरा अच्छे तरीके से। अगला जो प्रश्न है वो विदेशी यात्रियों के विवरण के माध्यम से विजयनगर साम्राज्य का वर्णन कीजिए। देखो भाई भारत वालों ने तो ज़्यादा कुछ लिखा नहीं था, क्योंकि अपने घर की कौन गुणगान करता है ना। तो बाहर वाले लोग आए थे कुछ और उन्होंने बहुत कुछ बढ़िया बढ़िया बोला विजयनगर के बारे में। तो वो बढ़िया बढ़िया हमको भी लिख देना है कि क्या बोला क्या नहीं बोला उसने। चलो देखते हैं। विजयनगर एक समृद्धशाली राज्य था। उनका देखो विवरण से के माध्यम से उसका वर्णन करना, मतलब इन्होंने जो बोला हमें बताना है, उसके हिसाब से अगर हम देखें तो विजयनगर कैसा था, ठीक है। ये चीजें हमें लिखनी है ध्यान दे के। विभिन्न विदेशी यात्रियों ने उनकी धन संपत्ति की प्रशंसा की थी। इटली निवासी यात्री निकोलो द कोंटी, पुर्तगाली निवासी यात्री डोमियस पायस, ईरानी यात्री अब्दुर्राक ने अब्दुर्जाक ने उसकी जो है समृद्धि की अत्यंत प्रशंसा की। कोंटी ने लिखा है, कोंटी समझ गए ना, ये देखो कोंटी अणा को जो है अंकी बिंदी भी बना दिया जाता है बहुत बार, तो कंफ्यूजन नहीं होना ऐसे वर्ड्स में। तो निकोलो द कोंटी की बात हो रही है, निकोलो द कोंटी ने लिखा है यहाँ का राजा भारत के दूसरे सभी राजाओं से अधिक शक्तिशाली है। अब्दुर्जाक ने लिखा है विजयनगर के समान ना तो कोई शहर देखा है और ना ही उसके समान विश्व में किसी नगर के बारे में इतना सुना है। पुर्तगाली यात्री पायस ने भी लिखा है यह विश्व का सबसे सुंदर शहर है जहां गेहूं, चावल, जौ, दाल और अन्य सभी वस्तुओं की भरमार है। वह फिर से लिखता है, कौन लिखता है? डोमियो पा, डोमिंगो पायस। ये वापिस से लिखता है एक और बार अपनी बुक के अंदर, यहाँ के राजा के पास असीमित संपत्ति, क्योंकि उसको थोड़ी ना पता है, अब उसको ऐसे दिखाएंगे थोड़ी ना कि मेरे पास इतना सोना है। तो असीमित संपत्ति, सैनिक और हाथी है, क्योंकि यहाँ ये प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है। इस शहर में तुम्हें सभी देशों के निवासी मिल जाएंगे, क्योंकि यहाँ के निवासी सभी देशों से कीमती पत्थरों, हीरो, मुख्यतः हीरो का व्यापार करते हैं। बारबोसा ने नगर की प्रशंसा करते हुए लिखा था, नगर बहुत ही विस्तृत यानी कि बड़ा और सघन बसा हुआ है, मतलब बहुत सारे लोग ठीक ठाक से एरिया में रहते हैं। भारत में के हीरो, पेंगू के लाल, चीन और अलेक्जेंड्रिया की रेशम, सिंदूर, कपूर, कस्तूरी, मालाबार की काली मिर्च और चंदन के व्यापार का ये मुख्य केंद्र स्थान है। मतलब यहाँ पे आपको वो सारी चीजें मिल जाएंगी जो विदेशों में आपको मिल जाती हैं। तो भाई इस रियासत में घूम के आना, ठीक है। चलो ये बोला था उन्होंने, इससे आप आइडिया लगा सकते हो ना, मतलब एक ऐसी रियासत है विजयनगर कि जो कि नेक्स्ट लेवल पे पहुंची हुई है, सब कुछ आपको वहां पे मिल जाएगा। जैसे आज के टाइम पे अगर बात करें दिल्ली बसा हुआ ना, ऐसे सघन बसा हुआ बिल्कुल, तो वैसे जो है वहाँ पे भीड़ भाड़ भी काफी ज्यादा है, क्योंकि भाई व्यापार होगा जहाँ से वहाँ भीड़ भाड़ तो होगी। चलो लास्ट पर्सन है हमारा इस चैप्टर का, वो है विजयनगर साम्राज्य के पतन के कारणों का विश्लेषण कीजिए कि इनका जो पतन था वो क्या कारण थे, किस कारण से ये जो सभ्यता सभ्यता नहीं थी, मतलब ये साम्राज्य था वो बर्बाद हो गया। देखो कोई बड़ा कारण नहीं था, सिर्फ एक लड़ाई ने पूरे साम्राज्य को बर्बाद करके रख दिया, और वो लड़ाई थी तल्लीकोट का युद्ध। देखो क्या हुआ था, कृष्णदेव राय की मृत्यु के बाद उत्तराधिकारी के लिए संघर्ष हो गया। उसके बाद अच्युत राय और सदाशिव राव राय जो है गद्दी पर बैठ गए। अब इस काल में राज्य की वास्तविक शक्ति कृष्णदेव राय के दामाद राम राय के हाथों में रही। राम राय एक योग्य शासन प्रबंधक था और शासन संभालना उसको अच्छे से आता था, लेकिन वो सफल कूटनीतिज्ञ नहीं था, वो कूटनीति नहीं जानता था, टेक्निक से जो है काम निकलवाना नहीं जानता था।
उसने जो है बहमनी राज्य के खंडों, यानी कि खंड का मतलब है टुकड़े जो हो रखे थे, बहमनी साम्राज्य था पूरा, वो टूट चुका था बीजापुर में, गोलकुंडा में, अहमदनगर, तो एक दूसरे के विरुद्ध सहायता देने की नीति अपनाई कि मैं इसको मदद दूंगा, इसको पिटवा दूंगा, इसको मदद दूंगा, इसको पिटवा दूंगा, ऐसी टेक्निक वो लगा के बैठा था। लेकिन अंत में इन राज्यों ने विजयनगर के खिलाफ एक संयुक्त मोर्चा बनाकर 23 जनवरी 1565 को तलीकोट के युद्ध में उसे पराजित कर दिया। यानी कि तीनों इकट्ठे हो गए और इसी को बचा दिया, भाई तू कहाँ मजे लेने आ रहा है बीच में। तलीकोट का युद्ध विजयनगर साम्राज्य के लिए अब पतन का कारण बना और कोई मेजर रीजन नहीं था कि विजयनगर साम्राज्य बर्बाद हुआ हो, बस यही एक बड़ा कारण था। आओ करके देखें, ये जो फालतू पर्सन हमको दिए जाते हैं ताकि हम थोड़ा सा एक्सपीरियंस ले पाए, सोच सके थोड़ा सा इनके बारे में। अब यहाँ पे पहला प्रश्न है, आप एक विदेशी व्यापारी के रूप में विजयनगर के बाजारों में भटक रहे हैं, आप किस प्रकार इस भटक का वर्णन करेंगे? यानी कि आप जो घूम रहे हैं ना वहाँ के बाजारों में, तो कैसे घूम रहे हैं, क्या चीज़ आपको देखने को मिल रही है वो आपको बताना है बस, ठीक है। अगर मैं एक विदेशी व्यापारी के रूप में विजयनगर के बाजारों में भ्रमण कर रहा होता तो मेरा विवरण कुछ ऐसा होता। आपको विजयनगर के बाजार में हर प्रकार की वस्तु देखने को मिल सकती है, सकते हैं बता रहे हैं, सकती है, ठीक है ना, सकती ई लगा लो इसमें। यह बाजार काफ़ी बाकी बाजारों की तुलना में काफ़ी बड़ा और विशेष प्रकार का है। यहाँ आपको साफ सफाई देखने को मिल जाएगी। बाजार में बहुत भीड़ होती है क्योंकि यहाँ लगभग सभी देसी और विदेशी सामान देखने को मिलते हैं। तो बाजार के बारे में तो भाई इतना ही बता सकते हैं। अब हम ये सारी चीज़ें तो बताने से रहे कि हाँ यहाँ पे आपको हरी मिर्च, काली मिर्च, धनिया, लहसुन सब मिल जाएगा, तो <laughs> वो तो करने से रहे, हम यहाँ पे भिंडी बाजार थोड़ी ना खोलना है। चलो अगला प्रश्न है वो है कल्पना करे, मतलब इसमें भी भाई सोचो, ख्याली पुलाव बनाओ आप भी। पहला प्रश्न ये एक ही प्रश्न है, समुद्री व्यापारी किस प्रकार समुद्रों को पार करते थे, वे कौन कौन से तकनीकी यंत्रों का प्रयोग करते? यानी कि दो चीजें हमसे पूछी है, पहला पूछा कि वो समुद्र में कैसे कहाँ जाते, कैसे जाते थे, और दूसरा है तकनीकी यंत्र क्या चीजें वो लेके जाते थे जिससे उनको रास्ते का पता लगता था। अब समुद्री यात्री समुद्री जहाजों से समुद्र को पार करते थे। इस सफर के दौरान समुद्री यात्रियों को बहुत सारी कठिनाइयों का सामना भी करना पड़ता था। उन्हें रास्ता निर्धारित करने के लिए सही और सही आपको का ये आपको क्या हो गया, सही रास्ता आएगा आई थिंक, तो सही रास्ते का पता लगाने के लिए तारों पर निर्भर रहना पड़ता था। इसके साथ ही उन्हें एक समुद्री नक्शे की भी जरूरत पड़ती थी। यानी कि उनको दो चीज़ें चाहिए थी, एक तो नक्शा समुद्र का कैसे है और उसके बाद में उनको तारों की जरूरत थी। पहले के टाइम में ऐसे नहीं था भाई जैसे जीपीएस है कि हाँ यहाँ यहाँ पहुँच जाए। पहले के टाइम में क्या होता था, रात हुई तारे दिखते हैं और तारों की मदद से दिशा निर्धारण होते थे पहले के टाइम में। आपने अगर वो पायरेट ऑफ कैरेबियन फिल्म देखी होगी तो ज़रूर याद होगा, वो मस्त फिल्म है, देख लेना, समुद्री लुटेरों के बारे में, तो कैसे वो निर्धारण करते हैं दिशाएं वगैरह, तो उस वहाँ से आपको आइडिया लगेगा। मस्त फिल्म है, मज़ा आ जाएगा आपको भी। चलो कोई ना, वो आपकी इच्छा है देखना ना देखना, बट मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया है कैसे क्या करते थे वो, ठीक है। चलो ये थे आपके अभ्यास के प्रश्न उत्तर। आई होप आपको समझ में आ गए होंगे, और जिसको नोटबुक प्रिपेयर करनी थी उन्होंने कर भी ली होगी। अगर नहीं लिखने में दिक्कत आ रही है भाई ऐसे सरक सरक के वीडियो बार बार, तो आप एक काम कर सकते हो, मैंने वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कमेंट में भी दे रखा है, वहाँ पे आपको सारा लिखा हुआ मिलेगा। स्टार्टिंग में भी बताया था यार, वहाँ पे विजिट करो, आपके काम आएगा वो पेज, ठीक है।
चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की वीडियो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में होने वाली है। तो सब्सक्राइब करो, साथ में घंटी दबाओ ताकि कोई भी अपडेट आए आपको बिल्कुल टाइम से मिल जाए।